नमस्कार पंडित जी, आपका शुभ नाम?
नमस्कार नमस्कार। जयशंकर गोस्वामी।
अ, कौन से गांव के आप रहने वाले हैं?
हम खुरई के हैं, ये घोरट में खड़े हैंगे अभी। घोरट की ज़मीन में अब खड़े हैं, आपको बता रहे हैंगे।
अच्छा। जी जी, रहने वाले आप खुरई के हैं, आपकी गौरट गांव में खेती है।
हाँ खेती है और
तो आपने इस खेत में क्या डाला हुआ है, वहाँ कौन सा प्रोडक्ट डाला आपने इस खेत में?
हमने बोनी में भी कम कर दी इसकी, डीएपी कम कर दी।
अच्छा, बोनी में आपने डीएपी की मात्रा कम करी थी, उसकी जगह क्या डाला आपने?
उसके बाद आपका हाँ टेक बायो डाल दिया उसमें, Take bio बायोनिक।
TAGBIONIK। जी।
और उसका हमें परिणाम मिला है कि अच्छी फ़सल है।
अच्छा, हर साल की अपेक्षा क्या लग रहा है आपको, कितना फसल ज़्यादा मिलेगा?
कम से कम पचास से साठ परसेंट का फ़र्क है, ज़्यादा निकलेगा।
अ, मतलब वेरी बहुत अच्छा है जी। तो पचास मतलब पिछले साल आपका पंद्रह के लगभग का आता था अभी।
हाँ चौदह पंद्रह चौदह पंद्रह और इतने साल से कर रहा है तो इतने ही आता था।
इस बार क्या लग रहा है, कितने क्विंटल एक एकड़ में निकलेगा गेहूं आपका?
बाईस तेईस ऐसा निकल सकता है और फिर ईश्वर की देन है।
बाईस तेईस। जी जी जी। तो मतलब कहना चाहिए आपको छः सात बोरे ज़्यादा मिल रहे हैं एक एकड़ में, जो कि ये आज वर्तमान भाव से देखें तो वो करीब चौरासी सौ रुपये का हो रहा है छः क्विंटल गेहूं।
हाँ मिल रहा है हाँ मिल रहा है। हाँ।
तो आपकी लागत कितनी आई एक एकड़ की? पाँच सौ रुपये।
हम हमने पाँच सौ रुपया का तुम्हारा वो टेक बायोनिक डाला और उसका हमें ऐसा मालूम पड़ रहा है,
TAGBIONIK डाल। जी। जी, चौरासी सौ रुपये का फ़ायदा हो रहा है।
फ़ायदा हो रहा है।
तो अभी आप TAGBIONIK के रिजल्ट से पूरी तरह से प्रसन्न हैं?
पूरी तरह से संतुष्ट हैं और अच्छा प्रोडक्ट है।
जी। तो आगे आप अपनी खेती में TAGBIONIK का उपयोग करेंगे?
उपयोग करेंगे, उसका हमें लाभ मिल रहा है।
जी, और दूसरे किसानों के लिए क्या संदेश है आपका?
उनको देख के हमसे जो चर्चा होती है कहते नहीं यार अपन डालना इसका फ़र्क है।
जी जी। अच्छा, दूसरे किसान आते हैं आपके इधर देखने?
आते हैं, पूछते हैं, सलाह करते हैं, तो हम कहते हैं कि नहीं नहीं इसका देख लो, सामने देख लो रिज़ल्ट।
हाँ हाँ, सही है, बिल्कुल। आप देख सकते हैं इस खेत में TAGBIONIK डला हुआ है, डीएपी की मात्रा आधी की हुई है और गेहूं बड़ा जोरदार बाली एकदम शानदार आई हुई है। ओके पंडित जी, धन्यवाद आपको, बहुत बहुत धन्यवाद।